Hi everyone, welcome back to my channel Sonreya. So आज मैं आप लोगों के साथ दो विटामिन सी serum का रिव्यू और अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ। ये दोनों विटामिन सी serum मेरे फेवरेट हैं। मैं इन दोनों को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा सेकंड परचेज़ है, बट इसे मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है, बट ये मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं इसे आ, कुछ दिनों से यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए अपने कुछ favourite vitamin C serums. So one by one इन दोनों serum के बारे में जान लेते हैं। सो, सबसे पहले हम मिनिमलिस्ट के विटामिन सी serum के बारे में जानेंगे। ये है ten percent plus A G one percent. ये विटामिन सी काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं। मैं भी इसे ट्राई करना चाहती थी। मैं इसे पिछले दो ढाई महीने से यूज़ कर रही हूँ। ये मेरी सेकंड बॉटल है। मैं इसे मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम यूज़ करती थी because इसमें टेन परसेंट विटामिन सी है। सो ये मुझे दोनों टाइम सूट कर रहा था, ऐसा कोई मुझे हार्श नहीं लग रहा था ten percent vitamin C. So that's why. इसमें कोई हार्मफुल केमिकल्स नहीं है, कोई पैराबेंस नहीं, कोई सिलिकॉन नहीं, कोई सिंथेटिक्स नहीं है और फ्रेगनेंस भी नहीं है। इसका प्राइस है six ninety nine rupees for thirty M L. ये काफ़ी अच्छा serum है, आपके फेस को ग्लो प्रोवाइड करता है, ब्राइट लुक देता है। दो या तीन यूज़ से आप नहीं जज कर पाएंगे कि ये विटामिन सी कैसा वर्क कर रहा है। आपको इसको कंटिन्यूस ट्राई करना पड़ेगा। अगर आपके फेस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है तो आप इसे दोनों टाइम, डे और नाइट दोनों टाइम यूज़ कर सकते हैं। बट और अगर आपका प्रॉब्लमेटिक स्किन है तो आप इसे एक टाइम ही यूज़ कीजिए, चाहे डे में चाहे नाइट में, जैसा आपको अच्छा लगे। uh, ये काफ़ी अच्छा serum है, मुझे ये काफ़ी पसंद आया। सो uh, मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ कैसी है। ये एक ड्रॉपर फॉर्म में आता है, ये देखिए। और कंसिस्टेंसी ये देखिए, ये रनी फॉर्मूला में है, बिल्कुल वाटर फॉर्म में है और बहुत ही जल्दी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत टाइम लगेगा इसको अब्जॉर्ब करने में। ये एक मिनट में या दो मिनट में स्किन में इजीली अब्जॉर्ब हो जाता है। फिर आप इसके ऊपर अपना मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए और उसके बाद आप अपनी सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ कीजिए, because अगर आप विटामिन सी यूज़ कर रहे हैं तो उसके ऊपर आपको सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा आपकी स्किन पे।
बल्कि आपको इसके हो सकता है कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलें या आपको डार्क पैचेस हो जाएं और ज़्यादा ब्लैकनेस हो जाए। बेसिकली विटामिन सी आपके पिगमेंटेशन और डार्क एरिया और अनइवन स्किन को इवन करता है। सो, ये काफ़ी अच्छा विटामिन सी है और काफ़ी रीज़नेबल भी है। ये आपको डिस्काउंट में भी मिल जाएगा अमेज़ोन पे। मैं इन दोनों ही serum के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। सो ऑल इन ऑल मुझे ये विटामिन सी बहुत पसंद है। मैं इसे डे और नाइट दोनों टाइम इसे यूज़ करती हूँ। सो ये अच्छा ग्लो प्रोवाइड करता है आपके फेस को। मॉर्निंग में काफ़ी अच्छे प्लम्प और काफ़ी फ्रेश लुकिंग स्किन मिलती है। और नेक्स्ट है प्लम का फिफ्टीन परसेंट विटामिन सी। इस पे मेंशन है ये ग्लू ग्लो बूस्ट है। इसमें भी कोई पैराबेंस और कोई हार्मफुल सिंथेटिक और कोई फ्रेगनेंस नहीं है। इसका प्राइस फाइव फिफ्टी रुपीज़ है और ट्वेंटी एम एल इसकी क्वांटिटी है। और इस पर भी मेंशन है आप इसे डे और नाइट दोनों में यूज़ कर सकते हैं और सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी है अगर आप इसे डे में यूज़ करते हैं। मैं इसको डे में ही यूज़ करती हूँ, नाइट में नहीं करती हूँ, because इसमें फिफ्टीन परसेंट विटामिन सी है, इसमें टेन परसेंट था, सो इसमें फाइव परसेंट एक्स्ट्रा है, तो मैं इसे सिर्फ डे में यूज़ करती हूँ, नाइट में नहीं करती हूँ। ऑल इन ऑल मुझे ये विटामिन सी serum इसके बाद अगर कोई मुझे कहता है कि आप इस इसके ऑल्टरनेटिव में या इसके अलावा कौन सा विटामिन सी आप चूज़ करेंगे, सो मैं इसे प्रेफर करूँगी, because जब से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ मेरी स्किन काफ़ी अच्छा ग्लो कर रही है। ये काफ़ी अच्छा ग्लो देता है और फेस पे जो अनइवननेस है वो धीरे धीरे थोड़ी लाइट हो रही है विटामिन सी यूज़ करने के बाद। सो नाइट में मैं इसे यूज़ करती हूँ और डे में मैं इसे यूज़ करती हूँ। सो मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा देती हूँ ये कैसी है। सो, ये एक ड्रॉपर फॉर्म में आता है, ये भी एक ग्लास बॉटल है और ये भी एक ग्लास बॉटल है। uh, इसकी कंसिस्टेंसी भी वाटर कंसिस्टेंसी है, रनी है। अगर आप टेक्सचर की बात करेंगे तो जो प्लम का serum है थोड़ा ज़्यादा वाटरी है, बहुत मतलब रनी है और बहुत जल्दी ये भी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है। और जो मिनिमलिस्ट का है इसमें ऐसा लगता है जैसे हल्का जैसे ऑयल है, थोड़ा सा टाइम लेता है सेट होने में और ये you know और ये तुरंत ही स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। बहुत ही अच्छा serum है ये भी। सो, मैं ये दोनों serum यूज़ करती हूँ, ये नाइट में और ये डे में। अगर आप किसी अच्छे विटामिन सी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इन दोनों में से कोई भी विटामिन सी ले सकते हैं अपने स्किन टाइप के हिसाब से। वैसे ये दोनों ही serum ऑल स्किन टाइप है।
सो uh, so, अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.